दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं ओल्ड इज गोल्ड movies के क्रम में रामायण सीरियल से भारत के गांव-गांव तक पहचाने जाने वाले निर्माता, निर्देशक रामानंद सागर की 60 के दशक की सुपरहिट फ़िल्म Arzoo के बारे में विशेष जानकारी। बताएँगे फ़िल्म Arzoo के संगीतकार शंकर जयकिशन के विवाद से जुड़ा फैक्ट, साथ ही बताएँगे फिरोज खान को फ़िल्म Arzoo मिलने की कहानी। फ़िल्म Arzoo से जुड़ी रोचक जानकारी में बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, इस फ़िल्म के निर्देशक और निर्माता थे रामानंद सागर और इस फ़िल्म में कलाकार के तौर पर नज़र आए थे Rajendra Kumar, साधना, फिरोज खान, महमूद अली और नाजिर हुसैन। इसके गीतकार हसरत जयपुरी और संगीतकार शंकर जयकिशन थे तथा इसमें गायक और गायिका के तौर पर मोहम्मद रफी, लता मंगेशकर और आशा भोसले ने अपनी आवाज़ दी थी। ये फ़िल्म रिलीज़ हुई थी 15 जनवरी 1965 को और इसने बॉक्स ऑफ़िस पर दो करोड़ का कलेक्शन किया था। फ़िल्म में सात गाने रखे गए थे। फ़िल्म का आशा भोसले व मुबारक बेगम द्वारा गाया गया गीत जब इश्क कहीं हो जाता है, लता जी द्वारा गाया गया दर्द भरा गीत बेदर्दी बालमा तुझको मेरा मन याद करता है, लता जी की आवाज़ में शरारत भरा गीत अजी रूठ कर अब कहाँ जाइएगा, मोहम्मद रफी साहब की आवाज़ में ए फूलों की रानी बहारों की मलिका, एनर्गिस ए मस्ताना और छलके तेरी आँखों से और अजी हमसे बचकर कहाँ जाइएगा जैसे गाने आज भी लोगों के पसंदीदा गानों में शुमार हैं। साल 1965 में रिलीज़ हुई प्रमुख फ़िल्में थीं हिमालय की गोद में, वक्त, खानदान, Arzoo, काजल, गुमनाम, गाइड, जब जब फूल खिले, जानवर आदि। वर्ष 1965 में रिलीज़ हुई फ़िल्म में भारत में कमाई के मामले में नंबर वन पर थी राजकुमार सुनील दत्त, साधना, बलराज साहनी, शशि कपूर की फ़िल्म वक्त। इसकी कमाई थी तीन करोड़ रुपए। फ़िल्म ब्लॉकबस्टर रही थी। नंबर दो पर शशि कपूर नंदा की फ़िल्म जब जब फूल खिले, दो करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई के साथ फ़िल्म ब्लॉकबस्टर रही। नंबर तीन पर मनोज कुमार माला सिन्हा की फ़िल्म हिमालय की गोद में दो करोड़ पच्चीस लाख की कमाई के साथ फ़िल्म सुपरहिट रही थी। नंबर चार पर थी Rajendra Kumar साधना की फ़िल्म Arzoo. फ़िल्म की कमाई थी दो करोड़ रुपए। और नंबर पाँच पर एक करोड़ पचहत्तर लाख की कमाई के साथ देवानंद वहीदा रहमान की फ़िल्म गाइड हिट रही थी। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं इस फ़िल्म से जुड़े कुछ unknown facts. नंबर वन, 1964 में आई फ़िल्म Sangam के गाने ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर कि तुम नाराज़ ना होना की धुन के बारे में शंकर और जयकिशन के बीच विवाद हो गया था। इसलिए फ़िल्म Arzoo के निर्माण के समय संगीतकार शंकर और जयकिशन दोनों अलग-अलग काम कर रहे थे। संगीतकार जयकिशन फ़िल्म Arzoo के लिए गीतों की धुन तैयार करने का काम कर रहे थे। एक दिन संगीतकार जयकिशन देश से बाहर गए हुए थे, तभी फ़िल्म निर्माता रामानंद सागर को फ़िल्म के लिए एक कव्वाली गीत चाहिए था और वो बहुत ही जल्दी में थे। इतनी जल्दी में कि वो अपने म्यूज़िक डायरेक्टर जयकिशन की भारत वापस लौटने का इंतजार भी नहीं कर सकते थे।
इसलिए रामानंद सागर कव्वाली की धुन तैयार करवाने के लिए शंकर के पास गए। शंकर ने इस फ़िल्म के लिए एक कव्वाली गीत की धुन बनाने के लिए फ़िल्म के सभी गीतों के बराबर की रकम मांगी। रामानंद सागर को मजबूरन उनकी यह बात माननी पड़ी और तब शंकर ने जब इश्क कहीं हो जाता है, कव्वाली गीत के लिए धुन तैयार की। हालाँकि बाद में मोहम्मद रफी ने यह विवाद खत्म कर दिया और दोनों ने फिर से एक साथ संगीत देना शुरू कर दिया। नंबर टू, रामानंद सागर फ़िल्म के एक गीत को बाहर के परिदृश्य में शूट करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने बहुत ही सुंदर दिखने वाले कृत्रिम फूलों का ऑर्डर दिया था, जो दूर से बिल्कुल असली दिखते थे। उन्होंने उन फूलों को फ़िल्म के सेट पर रख दिया। तब उस जगह के मंत्री फ़िल्म के सेट पर दौरा करने आए और वहाँ जब उन्होंने वो फूल देखे तो उन्हें वो फूल बहुत ही खूबसूरत और बिल्कुल असली लगे। मंत्री उन फूलों को देखकर बहुत प्रभावित हुए। उन्होंने रामानंद सागर से कहा कि उन्हें आज तक नहीं पता था कि उनके शहर में भी इतने खूबसूरत फूल उगाए जाते हैं। तब रामानंद सागर ने उन्हें बताया कि ये फूल यहाँ नहीं उगते हैं, बल्कि उन्होंने असली जैसे दिखने वाले कृत्रिम फूलों को बाहर से ऑर्डर देकर मंगवाया है। नंबर थ्री, पहले इस फ़िल्म को मंजिल एक मुसाफिर दो नाम दिया गया था। नंबर फोर, फ़िल्म रिलीज़ होने के बाद एक दिन रामानंद सागर ने Rajendra Kumar को अपने ऑफ़िस बुलाया। जब Rajendra Kumar वहाँ पहुँचे तो वहाँ उन्होंने एक आदमी को देखा जो बैसाखी के सहारे चलता था, क्योंकि उस आदमी का एक पैर नहीं था। उस आदमी ने Rajendra Kumar को बताया कि वो अपनी इस अपंगता से परेशान होकर अपने आप को मार देना चाहता था, लेकिन Arzoo फ़िल्म देखने के बाद उसने ये सीखा कि जीवन में आने वाली समस्याओं का सामना कैसे किया जाए और कैसे अपने मन को मज़बूत बनाया जाए। ये कहते हुए उस आदमी ने Rajendra Kumar को गले लगा लिया और उन्हें उस फ़िल्म में अपने शानदार अभिनय के माध्यम से ऐसी सीख देने के लिए धन्यवाद दिया, जिससे उसका जीवन बदल गया। नंबर फाइव, Arzoo का गीत ए फूलों की रानी और वर्ष 1964 में आई फ़िल्म लीडर का गीत हमी से मोहब्बत की धुन सुनने में एक जैसी ही लगती है। दोस्तों, आप जानते हैं फिरोज खान को फ़िल्म Arzoo मिलने की रोचक कहानी। फिरोज खान हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता, निर्माता, निर्देशक रहे हैं, परंतु उन्हें पहली ए ग्रेड फ़िल्म मिलने की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। नंबर सिक्स, फ़िल्म Arzoo प्रसिद्ध अभिनेता, निर्माता, निर्देशक फिरोज खान की पहली ए ग्रेड फ़िल्म थी, जिसमें उन्हें दूसरे मुख्य अभिनेता के रोल के लिए साइन किया गया था। इससे पहले उन्नीस में आई गुरुदत्त माला सिन्हा की फ़िल्म बहुरानी में उन्होंने विलन की भूमिका निभाई थी तथा उन्नीस में गुरुदत्त माला सिन्हा अभिनीत फ़िल्म सुहागन में उनका रोल बहुत ही छोटा था। नंबर सेवन, फ़िल्म Arzoo के निर्माता रामानंद सागर दूसरे मुख्य अभिनेता की भूमिका के लिए धर्मेंद्र को साइन करना चाहते थे। जब उन्होंने ये बात Rajendra Kumar को बताई तो उन्होंने रामानंद सागर से कहा कि आप चिंता ना करें, मैं फ़िल्म आई मिलन की बेला में धर्मेंद्र के साथ ही काम कर रहा हूँ। शूटिंग के दौरान में इस बारे में मैं उनसे बात करूँगा।
जब Rajendra Kumar ने धर्मेंद्र से इस बारे में बात की तो उन्होंने बड़ी ही विनम्रता से इस ऑफ़र के लिए मना कर दिया, क्योंकि धर्मेंद्र उस समय एक बहुत बड़े स्टार बन चुके थे और वो सिर्फ़ मुख्य अभिनेता के रोल ही साइन किया करते थे। Rajendra Kumar ने जब ये बात रामानंद सागर को बताई तो रामानंद सागर निराश हो गए, क्योंकि वो उस रोल के लिए सिर्फ़ धर्मेंद्र को ही लेना चाहते थे। इसके बाद उनके मन में मनोज कुमार का ख्याल आया। उस समय मनोज कुमार भी एक प्रसिद्धि प्राप्त अभिनेता थे। Rajendra Kumar ने रामानंद सागर को बताया कि उन्होंने मनोज कुमार को अपनी पहली हिट फ़िल्म हरियाली और रास्ता साइन करने में मदद की थी, इसलिए मनोज कुमार भी उनकी बात नहीं टालेंगे। लेकिन जब Rajendra Kumar ने मनोज कुमार से इस बारे में बात की तो मनोज कुमार थोड़ा हिचकिचा रहे थे, क्योंकि वो सपोर्टिंग रोल के लिए फ़िल्म साइन नहीं करना चाहते थे। उन्हें लग रहा था कि यदि वो फ़िल्म में सपोर्टिंग रोल करेंगे तो दर्शकों के बीच उनकी इमेज खराब हो जाएगी। उन्होंने Rajendra Kumar को बहुत समय तक कोई जवाब ही नहीं दिया, परंतु बाद में उन्होंने इस ऑफ़र के लिए साफ़ साफ़ इनकार कर दिया था। उसी दौरान राजेंद्र मद्रास गए हुए थे। वहाँ उन्होंने फ़िल्म बहुरानी देखी और वो फिरोज खान से बहुत प्रभावित हुए। Rajendra Kumar के भाई नरेश भी फिरोज खान के साथ इस फ़िल्म में काम कर रहे थे। इसलिए उन्होंने अपने भाई नरेश से फिरोज खान को उनके बंगले पर भेजने को कहा। Feroz Khan Rajendra Kumar से मिलने गए। वहाँ उन्होंने फिरोज खान को Arzoo फ़िल्म में सपोर्टिंग रोल के लिए ऑफ़र दिया। फिरोज ने उनका ऑफ़र स्वीकार कर लिया। जब Rajendra Kumar ने रामानंद सागर को फिरोज खान के बारे में बताया तो उन्होंने इसका विरोध किया और कहा कि फिरोज खान फ़िल्म इंडस्ट्री में नए अभिनेता हैं। उन्हें अभिनय का अभी इतना अधिक अनुभव नहीं है। ये हमारी फ़िल्म में सपोर्टिंग अभिनेता की भूमिका में फिट नहीं हो पाएँगे। परंतु Rajendra Kumar ने उनसे कहा कि आप चिंता ना करें, फिरोज खान ये भूमिका बखूबी निभा लेंगे। और जब फ़िल्म रिलीज़ हुई तो फिरोज खान ने अपने अभिनय से सभी दर्शकों की तारीफें बटोरी और ये फ़िल्म भी बड़े पैमाने पर हिट हुई। नंबर एट इस फ़िल्म की theme French film Cyrano de Bergerac से बिल्कुल मिलती है। फ़िल्म को पाँच कैटेगरी में नॉमिनेशन मिले थे, परंतु फ़िल्म एक भी अवार्ड नहीं जीत पाई। वर्ष 1965 में रिलीज़ हुई फ़िल्मों के लिए वर्ष 1966 में आयोजित तेरहवें फिल्म फेयर अवार्ड समारोह में Filmfare best actor award nomination Rajendra Kumar ji को मिला था, परंतु ये अवार्ड फ़िल्म खानदान के लिए सुनील दत्त जी को दिया गया था। बेस्ट डायरेक्टर तथा best story Filmfare award के लिए रामानंद सागर को नॉमिनेट किया गया था, जबकि बेस्ट डायरेक्टर अवार्ड जीता था फ़िल्म वक्त के निर्देशक यश चोपड़ा जी ने और बेस्ट स्टोरी अवार्ड फ़िल्म वक्त के लिए अख्तर मिर्ज़ा को दिया गया था। गीतकार हसरत जयपुरी को फ़िल्म Arzoo के गीत अजी रूठ कर अब कहाँ जाइएगा के लिए Filmfare best lyricist award के लिए नॉमिनेट किया गया था।
जबकि ये अवार्ड फ़िल्म खानदान के गीत तुम ही मेरे मंदिर के लिए गीतकार राजेंद्र कृष्ण जी को दिया गया था। बेस्ट म्यूज़िक डायरेक्टर अवार्ड के लिए फ़िल्म Arzoo के संगीतकार शंकर जयकिशन को नॉमिनेशन मिला था और यह अवार्ड जीता था फ़िल्म खानदान के संगीतकार रवि ने। बेस्ट फ़िल्म का अवार्ड मनोज कुमार की फ़िल्म हिमालय की गोद में को प्रदान किया गया था। Filmfare best actress award film Kajal के लिए मीना कुमारी जी को दिया गया था। फ़िल्म खानदान के गीत तुम ही मेरे मंदिर के लिए लता मंगेशकर जी को Filmfare best playback singer के अवार्ड से नवाजा गया था। तो दोस्तों, ये थी फ़िल्म Arzoo के बारे में कुछ रोचक जानकारी। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बेहद ही पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। तब तक ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।